हेलो दोस्तों, मैं हूं Doctor Singh. आज हम बात करेंगे Sucral ANO cream के बारे में। Sucral ANO एक ऐसी क्रीम है जिसको Anal fissure को ठीक करने में यूज़ किया जाता है। Anal fissure हम पिछले वीडियो में भी बात कर चुके हैं। Anal fissure वो चीज़ होती है जो लेटरिन के रास्ते में एक आपको घाव हो गया हो, टेर हो गया हो, चीरा हो गया हो और वो ठीक नहीं हो रहा हो। बहुत लोगों को रहता है ये तकलीफ। बहुत लोग सोचते हैं कि ये piles है तो डॉक्टर को भी नहीं दिखाते हैं, piles की दवा चलाते रहते हैं। मेरा हमेशा ये कहना रहता है कि आपको मल के द्वार पे या लेटरिन के रास्ते पे कोई भी दिक्कत आए तो आपको डॉक्टर को ज़रूर दिखवा लेना चाहिए कि फिशर है, piles है, फिस्टुला है। ये तीन अलग अलग चीज़ें होती हैं जिसमें अलग अलग इलाज होता है। फिस्टुला का इलाज अलग है, piles का इलाज अलग है और फिशर का इलाज अलग है। तीनों में एक ही इलाज करना ये नुकसान देता है, ये हानिकारक हो सकता है, इसलिए डॉक्टर की सलाह सबसे पहले लें। अब हम बात करते हैं इस क्रीम के बारे में जिसका नाम है Sucral ANO cream. ये Anal fissure को ठीक करने के काम में आता है। ये जो दवाई होती है ये स्ट्रैसेनबर्ग कंपनी की बनाई गई है और इस दवाई को, इस दवाई में तीन दवाइयाँ मिली होती हैं। तीन दवाइयों का नाम है जो कॉम्बिनेशन में सुक्रलफेट, मेट्रोनिडाजोल और लिग्नोकेन। अब ये तीनों किस किस काम में आता है मैं आपको बताऊं। सबसे पहले मेट्रोनिडाजोल की बात कर रहे हैं। जो मेट्रोनिडाजोल है वो इन्फेक्शन को ख़त्म करता है। आप समझिए वो कीटाणु है, लेटरिन के रास्ते घाव हो गया तो उसमें मल जो पार होता है हर दिन पार होता है। आप हर दिन एक बार जाते हैं, किसी कोई कोई लोग दो बार जाते हैं। अगर आपको कॉन्स्टिपेशन है और आप रोज़ नहीं जा रहे हैं, दो दिन तीन दिन में भी एक बार हो रहा है, फिर भी मल के द्वार पे इन्फेक्शन होता है, कीटाणु होते हैं जो घाव को सूखने नहीं देते। अब हमें बाहर कहीं चोट लगे तो हम उससे पट्टी बांध लेते हैं, बेटाडीन लगा लेते हैं, बैंडेड लगा लेते हैं, पट्टी बांध लेते हैं और उसको बचाते हैं। हम ना पानी लगने देते हैं उसको। डॉक्टर कहते हैं सात दिन दस दिन पानी ना लगने दो, घाव सूख जाएगा। अब क्योंकि मल के द्वार पे आप ये नहीं कर सकते, आप अंदर बेटाडीन लगा के नहीं छोड़ सकते, तो वो सूखता नहीं है, साथ में कीटाणु हैं, तो उसे मारेगा ये मेट्रोनिडाजोल। ये आप समझिए वही दवाई है जो मेट्रोनिडाजोल आप खाते हैं फ्लैजिल में या मेट्रोजिल में। जब आपको दस्त होते हैं तो बहुत आप केमिस्ट की दुकान से ले लें या डॉक्टर प्रेस्क्राइब कर दें या खुद भी जानते हैं बड़े लोग, तो अब मेट्रोनिडाजोल या फ्लैजिल, मेट्रोजिल, फ्लैजिल इस नाम से आती हैं गोलियां। ये उसी का क्रीम फॉर्म है। ये जो मल का रास्ता है उसमें इन्फेक्शन नहीं होने देता है, बैक्टीरिया जो होते हैं, कीटाणु जो होते हैं उनको मारता है और इस कारण फिशर को आज़ादी मिलती है कि अब वो जल्दी ठीक हो सके।
दूसरी दवाई है इसमें लीडोकेन, लिग्नोकेन, दोनों एक ही क्लास की दवाई हैं। लिडोकेन हुआ, लिग्नोकेन हुआ, ये सब एनेस्थेटिक दवाइयाँ होती हैं, सुन करने वाली दवाइयाँ। ये जो सुन करने वाली दवाइयाँ होती हैं ये इंजेक्शन फॉर्म में आती हैं, जिसको किसी को अगर कट गया, फट गया, सर फट गया तो डॉक्टर टाँके लगाते हैं, उससे पहले वही इंजेक्शन देते हैं, ये लिग्नोकेन का ही इंजेक्शन देते हैं। जाइलोकेन नाम से आती है एक कंपनी, जाइलोकेन टू परसेंट, तो वो लगाते हैं, इंजेक्शन देते हैं और वो सुन हो जाते हैं। ये उसी का क्रीम फॉर्म में, जेल फॉर्म में। ये भी इस दवाई में ये क्या करता है, जो मल का द्वार है जहां आपने लगाया है उसको सुन करता है। अब मेन हमें सबसे जो दिक्कतें आती हैं Anal fissure में कौन सी आती हैं, सबसे पहले तो आती हैं कि हमें जलन होती है, दूसरा दर्द होता है और तीसरा खून जाता है। तो जो जलन होती है और साथ ही साथ जो दर्द होता है उसे ये रोकता है, ये दर्द नहीं होने देता, ये सुन कर देता है उस जगह को। तीसरी जो दवाई है इसमें मिली हुई उसको कहते हैं सुक्रलफेट। सुक्रलफेट एक स्पेशल दवाई है जो जो घाव है उसके अराउंड एक परत बना देता है, एक प्रोटेक्टिव कोटिंग बना देता है, एक परत सी बना देता है ताकि घाव बचा रहे। एक तरह से उसको मलहम चढ़ के रखता है कि वो फिर से और आगे बढ़े ना, उसको जल्दी ठीक होने का मौका मिले। तो ये तीन दवाइयाँ आपने समझ ली इसमें क्या क्या होता है। अब हम देखते हैं बीस ग्राम का पैकेट है, इसके कितने कितना दाम क्या आता है। ये जो है हमारे पास है, ये हमने ये लिया है अभी अभी, ये मैन्युफैक्चर है पाँच इक्कीस का, मई दो हज़ार इक्कीस का बना हुआ है और ये एक सौ पच्चीस रुपये का है। तो आप बिल्कुल ध्यान रखें, ये दवाइयाँ जो हैं पिछले वीडियो में भी हमने बात की कि ये तारीख के हिसाब से, मैन्युफैक्चर डेट के हिसाब से छः महीने में, साल भर कुछ कुछ दवाइयाँ जल्दी जल्दी भी बदल जाती हैं, दाम बढ़ते घटते रहते हैं, तो ये आप हमेशा एम आर पी देख लें। अब हम आगे बात करेंगे कि इसको कैसे लेना है, लगाना कैसे है इसको। सबसे पहली बात तो कि इसको वैसे लगाएं जैसे आपके डॉक्टर ने बोला है, खुद से ना लगाएं। आपको piles है, फिशर है या फिस्टुला है, ये बिना जाने आप खुद से अलग-अलग दवाई एक्स्ट्रा एक्सपेरिमेंट ना करें, डॉक्टर की सलाह लें फिर ही लगाएं। अब डॉक्टर जनरली तो इसको दो बार लगाने बोलते हैं, फिर भी आप अपने जो डॉक्टर हैं जो आपकी ट्रीटमेंट कर रहे हैं उनसे ज़रूर पूछ लें। और इसको लगाना कैसे है अब हम बात करते हैं। इसके डब्बे में क्या आता है, इसके डब्बे में दो चीज़ें आती हैं। एक ये हो गया क्रीम और इसको कहते हैं इसका एप्लीकेटर। अब इसको ऊपर यहाँ लगाया जाता है ताकि ये लैट्रिन के रास्ते आप घुसा के इसको लगा सकें चारों ओर। ठीक है, अब इसको जब खोलेंगे आप ये तो आपको नज़र आएगा कि ये सील्ड है। ठीक इसके ढक्कन के पीछे, ये जो आप देख रहे हैं, आपको क्लियर दिख रहा है ये, हाँ, इसके ढक्कन के पीछे, हाँ जी ये देखिए, इसके ढक्कन के पीछे ऐसा दवाई है।
थोड़ा सा घुमा लीजिए तो ये बड़ी आसानी से खुल जाता है। देखिए खुल गया। इसको ढक्कन को साइड रख लेंगे। अब इसको हम लगाएंगे, इसको गोल घुमा के ये लग गया। ये मलहम जो है ये रेडी हो गया। अब बिल्कुल ध्यान दें, जब भी लगाना है उससे पहले आप हाथ धो लें, ठीक है। हाथ हमेशा धो के रखें, साफ सुथरा रखें और फिर इसको लगाया जाएगा। अब जनरली ये कब लगाते हैं, ये लेटरिन करने के बाद। आपको सुबह सुबह मल पार हो गया है, पेट क्लियर हो गया है, नहीं भी हुआ तो जितना हुआ ठीक है। अब हम इसको लगाएंगे। अब इसको कैसे लगाएंगे कि हम इसको बाहर नहीं लगाना है। ये लेटरिन का रास्ता अगर समझिए, लेटरिन का रास्ता है, लेटरिन यहाँ से बाहर आती है और यहाँ पर घाव होता है। फिशर का घाव ऐसा होता है, ये देखिए ऐसा घाव है, ये ऐसा घाव है समझिए। तो जनरली फिशर का घाव ऐसे अंदर की तरफ होता है। अगर आप बाहर लगा लेंगे इसे बिना ये नोजल लगाए, बिना ये एप्लीकेटर लगाए, तो ये अंदर घाव कभी ठीक नहीं होगा। आपने इस घाव के ऊपर लगाना है मलम। आप इस घाव के ऊपर मलम कैसे लगाएंगे, आपको इसको अंदर डालना है और फिर हल्के से प्रेस करते हो वापस खींचना है। जब इसको प्रेस करिएगा और हल्के से बाहर खींचिएगा तो ये नोजल से खुद ब खुद ये निकलना शुरू हुआ। ऐसे प्रेस करिएगा और हल्के से ऐसे लगा के ये ऐसे घाव के ऊपर लग गया है। ये तरीका है लगाने का इस क्रीम को, ये सही तरीका है। डायरेक्ट बाहर की तरफ बिल्कुल ना लगाएं। चलिए, ये अब हमने जान लिया है कि कैसे लगाते हैं इस मलहम को। अब हम इसके बारे में थोड़ी और बात करें, ठीक है। इसको कितने लगाना है, कितना ट्यूब लगाना है, आप एक तरह से समझिए कि आपको घाव जब तक ठीक ना हो जाए तब तक आपने इसको लगाना है। अब ये भले दो ट्यूब लगे, तीन ट्यूब लगे या चार ट्यूब लगे, ठीक है, सही होगा, लगाना ज़रूरी है। किसी किसी लोगों को फिशर अगर बड़े लंबे समय से नहीं है तो दो हफ्ते तीन हफ्ते में भी ठीक हो जाता है। लेकिन आपको अगर लंबे समय से दिक्कत है फिशर की, छः महीने हो गए, कुछ कुछ लोगों को साल, दो साल, चार साल भी दिक्कतें होती, पाँच साल से भी फिशर रहता है, उनको तो पाँच से छः महीने लगाना ही पड़ेगा। आप ये ना सोचिए कि मैं दो चार दिन, एक हफ्ते, दो हफ्ते एक ट्यूब लगा लूँ उससे ठीक हो जाए, नहीं, ऐसी ठीक नहीं होती है। ये सब लंबी बीमारियाँ हैं, फिशर, पाइल्स, फिस्टुला, ये सब लंबी बीमारियाँ हैं, ये ठीक भी बहुत होने में टाइम लेती हैं। अब और क्या क्या करना है, इसका साइड इफेक्ट जान लिए। साइड इफेक्ट्स कभी कभी होते हैं, ऐसे तो नहीं होते हैं जनरली। थोड़ी बहुत जलन हो सकती है पहली बार, एक दो बार, या थोड़ा बहुत खुजलाहट हो सकती है, पर वो नॉर्मल है, ज़्यादा समय तक नहीं रहती है, चली जाती है, उससे ना घबराएं। और साथ ही साथ आपको ये ज़रूर ध्यान रखना है कि आप अगर ये मलहम लगा रहे हैं और आपको फिशर की शिकायत है तो खाने में बिल्कुल ध्यान रखना है। आप ऐसा ना सोचिए कि हमने मलहम लगाया है तो अंदर घाव ठीक हो रहा है, अब हम मसाले वाला खाना खा सकते हैं, ज़्यादा तेल घी वाला बटर वाला खाना खा सकते हैं, हम पिज़्ज़ा खा सकते हैं, तो ये सब नहीं खाना है आपने। आपने खाने पे बहुत ध्यान देना है।
खाने पे क्या क्या खाना है, आपने ध्यान देना है कि आपने ज़्यादा फाइबर वाली चीज़ें लेनी है, फ्रूट लेना है, आपने फल लेने हैं, हरी पत्तियों वाली सब्जियां लेनी हैं, ये सारा। और पानी भी ज़्यादा लेना है आपने, पानी कम नहीं पीना है। अगर आप ड्रिंक करते हैं, अगर आप दारू का सेवन करते हैं तो कुछ दिनों तक अवॉइड कीजिए, कम कर दीजिए। ठीक है दोस्तों, आज का ये वीडियो यहीं समाप्त समाप्त करते हैं। लाइक करें, सब्सक्राइब करें। इसी तरह आपको पसंद आए तो हम और दवाइयों के वीडियो बनाते रहेंगे। नमस्कार।
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.